Pro kabaddi season 10 में चार दिन कंप्लीट हो चुके हैं एंड अभी तक पटना पायरेट्स की टीम ने एक भी मैच नहीं खेला है। फाइनली पटना फैंस के लिए वो दिन आ चुका है। आज है बड़ा मुकाबला जहां पे पटना पायरेट्स की टीम भिड़ेगी तेलुगु टाइटंस के खिलाफ मैच नंबर एट में। एंड इस मुकाबले में दोनों ही टीम्स की क्या Starting 7 होने वाली है, क्या है head to head records and मेरा क्या मानना है कि ये मुकाबला कौन सी टीम जीत सकती है, आइए इस वीडियो में इस मैच का प्रीव्यू करते हैं। फटाफट यहाँ पे मैच की इन्फॉर्मेशन पे नजर डाल लेते हैं। मैच नंबर एट है जो यहाँ पे Telugu Titans versus Patna Pirates के बीच में खेला जाएगा आज के दिन रात के आठ बजे the E K A arena by Transstadia Ahmedabad में। अब यहाँ पे हेड टू हेड रिकॉर्ड्स पे नजर डाल लेते हैं तो यहाँ पे Telugu Titans and Patna Pirates की टीम अब तक इक्कीस बार भिड़ चुकी है एक दूसरे के खिलाफ, जहां पे तेलुगु टाइटंस की टीम दस बार जीती है, पटना पायरेट्स की टीम दस बार जीती है एंड एक बार जो मैच है वो यहाँ पे टाई हुआ है, तो हेड टू हेड बराबरी का चल रहा है। लेकिन जब पिछले बार दोनों टीम्स भिड़ी थी तो पटना पायरेट्स की टीम ने थर्टी सिक्स थर्टी फाइव से तेलुगु टाइटंस को हराया था पीकेएल सीजन नाइन में। तो ओवरऑल देखा जाए तो पटना की टीम पिछले मुकाबले में जीती है। कितने पॉइंट से जीती है? सिर्फ एक ही पॉइंट से जीती है। तो हेड टू हेड इंटरेस्टिंग आंकड़े दिखा रहा है। देखते हैं इस मुकाबले में कैसा परफॉर्मेंस होता है। तेलुगु टाइटंस की Starting 7 से स्टार्ट किया जाए तो तेलुगु टाइटंस की इस तरीके से Starting 7 हमें देखने को मिल सकता है, जहां पे हमें पवन सहरावत, रजनीश दलाल, संजीवी एस, शंकर गदाय, परवेज भैंसवाल, हामिद नादिर एंड संदीप धुल देखने को मिल जाएंगे। जहां पे Sanjeevi and Shankar Gadai substitute player थे, लेकिन इस बार मुझे लगता है कि मेन Starting 7 में इनको मौका दिया जा सकता है। वहीं पे पटना पायरेट्स की Starting 7 की बात की जाए तो आप देख सकते हो जहां पे हमें सचिन तनवर, मंजीत दहिया, सुधाकर एम, नीरज कुमार, सचिन चंद्रशेखर, कृष्ण धुल एंड अंकित जागलान देखने को मिल जाएंगे। तो मुझे लगता है कि इन खिलाड़ियों को पटना पायरेट्स की टीम मौका देते हुए दिख सकती है, जहां पे सचिन, मंजीत, नीरज जैसे बड़े प्लेयर्स देखने को मिल रहे हैं। अब दोनों ही टीम्स के Starting 7 को कंपेयर करें इससे पहले मैं आपको बता देना चाहता हूं पीकेएल का आज डे फाइव है एंड चार दिन कंप्लीट हो चुके हैं। जिन्होंने भी क्रिकेट गली फैंटेसी चैनल को ज्वाइन किया है उनको पता है कि डेली फैंटेसी टीम्स कहाँ मिल रहा है एंड कहाँ पे डेली प्रेडिक्शन मिल रहे हैं pro kabaddi के। क्रिकेट गली फैंटेसी चैनल को आप ज्वाइन कर लो, वहां पे डेली पीकेएल के मैच के प्रेडिक्शन एंड साथ ही साथ फैंटेसी टीम्स प्रोवाइड किया जा रहा है। हमारे टेलीग्राम चैनल है, आपको कुछ नहीं करना है, कोई दिक्कत नहीं है, फटाफट आप जाके ज्वाइन कर लो। एंड uh, कल का जो टीम था ड्रीम इलेवन का वो बहुत ही सही गया था, तो जिनको भी टीम चाहिए, जिनको भी प्रेडिक्शन चाहिए, फटाफट चेकआउट कर लो। टेलीग्राम पे जाके क्रिकेट गली फैंटेसी सर्च कीजिए, नहीं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक दे देने वाला हूँ। दोनों ही टीम्स के Starting 7 को कंपेयर कर ले तो तेलुगु टाइटंस की Starting 7 आप देख सकते हो, जहां पे हमें रेडर्स में देखने को मिल जाएंगे Pawan Sehrawat, Rajneesh Dalal and Sanjeevi S and वहीं पे पटना पायरेट्स में देखने को मिल जाएंगे सचिन तनवर, मंजीत दहिया एंड सुधाकर एम।
अब पटना की टीम ने एक भी मैच नहीं खेला है, तेलुगु टाइटंस की टीम ने सिर्फ एक ही मैच खेला है, तो ये कहना मुश्किल है कि कौन सी टीम का रेडिंग लाइनअप बहुत ज़्यादा स्ट्रांग है। तो मुझे लगता है कि दोनों ही टीम्स के पास रेडिंग लाइनअप में एक कमी है एंड एक एडवांटेज है, तो दोनों का रेडिंग लाइनअप बराबर मुझे लग रहा है। वहीं पे डिफेंस की बात की जाए तो कवर में तेलुगु के पास शंकर गदाई, परवेज भैंसवाल जैसे डिफेंडर है। वहीं पे पटना के पास नीरज एंड सचिन चंद्रशेखर का कवर डुओ देखने को मिल रहा है। अगेन मैं कहूँगा कि दोनों का ही जो कवर डुओ है वो यहाँ पे बिल्कुल बराबर का चल रहा है, जहाँ पे शंकर गदाई ने अब पिछले मैच में एक टैकल पॉइंट स्कोर किया, परवेश ने एक भी पॉइंट स्कोर नहीं किया, लेकिन दोनों ही बड़े प्लेयर है एंड वहीं पे नीरज एंड सचिन अच्छा खेलते आ रहे हैं, तो बराबरी का चल रहा है। लेकिन हम कॉर्नर डिफेंस की बात की जाए तो तेलुगु के पास हामिद एंड संदीप देखने को मिल जाएंगे, जहां पे दोनों ही फॉर्म में नहीं है। लेकिन कृष्ण धुल एंड अंकित जागलान, जहां पे अंकित जागलान नया नाम है लेकिन कृष्ण धुल पिछले सीजन अच्छा खेले थे, तो कॉर्नर के मामले में पटना पायरेट्स की टीम थोड़ा सा आगे चल रही है। अभी बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है कि ये मुकाबला कैसे जाता है, बिकॉज ऑन पेपर के अकॉर्डिंग दोनों टीम्स थोड़ी सिमिलर दिख रही है एंड जब भिड़ेगी तो क्या रिजल्ट आता है वो तो हमें आज ही के दिन पता चलेगा। अब यहाँ पे बात करते हैं उन खिलाड़ियों के बारे में जिन पे नजरें रहने वाली है। तेलुगु टाइटंस की टीम से मुझे लगता है कि परवेज भैंसवाल पे सबकी नजरें रहेगी। पिछले मैच में एक भी पॉइंट स्कोर नहीं किया, दो अनसक्सेसफुल टैकल अटेम्प्ट था, लेकिन मुझे लगता है कि इस मैच में अच्छा खेल सकते हैं। वहीं पे पटना पायरेट्स की टीम से मुझे लगता है कि सचिन तनवर पे सबकी नजरें रहेगी, जहां पे सचिन तनवर ने पिछले सीजन 20 मैचेस में 179 पॉइंट स्कोर किए थे, तो इस सीजन के पहले मैच में अच्छा परफॉर्मेंस दिखा सकते हैं। अब यहाँ पे मेरे प्रिडिक्शन के बारे में बात करते हैं, मेरी क्या प्रिडिक्शन रहने वाली, तीन प्रिडिक्शन मैं आपको बताने वाला हूँ। पहले प्रिडिक्शन की बात की जाए तो मुझे लगता है कि पवन सहरावत इस मुकाबले में सुपर टेन स्कोर करेंगे एंड जो एक हज़ार का रेड पॉइंट का मार्क है वो यहाँ पे टच कर देंगे। दूसरा प्रेडिक्शन ये है कि सचिन तनवर इस मुकाबले में सुपर टेन स्कोर करेंगे एंड तीसरा प्रेडिक्शन ये है कि पटना पायरेट्स की टीम ये मुकाबला जीतने वाली है। अभी क्या मेरे प्रेडिक्शन से तेलुगु टाइटंस की टीम ऑलरेडी जीत चुकी है वो तो हमें आज के दिन ही पता चलेगा। एंड आपको क्या लगता है कौन सी टीम मुकाबला जीत रही है, तेलुगु टाइटंस की टीम अगर आपको लगता है तो कमेंट सेक्शन में येलो हार्ट मेंशन कीजिए एंड अगर आपको लगता है कि पटना पायरेट्स की टीम जीतेगी तो आप ग्रीन हार्ट मेंशन कर सकते हो। एंड अभी फिलहाल के लिए PKL Season 10 का जो नया पॉइंट्स टेबल है आपने अभी तक नहीं देखा है तो लेफ्ट साइड पे क्लिक करके देख सकते हो एंड राइट साइड पे हमने match number nine UP Yoddhas and Haryana Steelers का प्रीव्यू किया है, वो भी आप चेकआउट कर सकते हो जो इसके बाद मुकाबला होने वाला है। तब तक मैं मिलता हूं ऐसे एक और नए इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। Thanks for watching.